हलो, हाई, हुला, बॉन्जॉर, वेलिकम बैक तो मैं चैनल, इट्स मी, स्नेहा गुएल, तोड़े, आइम गोंग तो शो यू, टैंपल्स ओफ उज्जैन व्लोग, इस व्लोग में आपको दिखाऊंगे कि मैंने उज्जैन में कौन-कौन से टैंपल्स देखे, तो स्टे ट्य लेक है, इस लेक में आप ना सकते हैं, यह देखिए, यह देखिए सिद्वत घाट पंडी जी भी बैठे ही थे, यह सिद्वत स्नान घाट है, इस पे ना आने जाते हैं लोग, आप मुझे तो जानते ही होंगे, यहाँ पर मैंने सूर नमसकार किया है, यह सिद्वत घाट पर हमने ववन किया है, अब सिद्वत ठापको आपने देख लिया अब बार ये सिद्वत मंदिर देखने की ये देखिए सिद्वत मंदिर यहां सिसकी शुरुवात है ये देखिए एंटरिंस पर गणेश जी लगे हुए है और ये लेक जो मैंने आपको पहले दिखाई थी इस लेक में एक बोट भी चल रही है ये देखिए बोट सुबह का टाइम ता इसलिए इतनी भीड़ नहीं थी लेकिन फिर भी काफी भीड़ती है ये देखिए मंदिर के अंदर आने वाले हैं आ गये हैं तो ये सिद्वत मंदिर में पर तस्विए लगे हैं और ये रहे सिद्वत महाराच इनको बू पित्र दोश के लिए ये देखिए उनके बगल में गड़ेश जी की भी मूर्ती है गणपती बपा मोर्या गम्मदेव और ये छोटे से कृष्णा जी क्यूट लग रहे है ना और ये सिद्वत परी शिवलिंगती अच्छी लग रही है और ये सती माता का मंदिर है पहले मैंने सीता माता समझाता लेकर बादम सचला की सती माता था ये गौश आला है जहां पर हमने काव को चारा दिया था ग्रीन ग्रीन वाला है हमारी एक और गौव माता चारा खा रही है अब हम दूसरे टेंपल्स की तरफ जा रहे हैं तो ये रास्ते में जो मंदिर पढ मालच सकते हो येकम और मंदिर घया यू घया राम मंदिर हम इस वी डाळ का वी या पीछे तक देख सकते हैं यह हर्याली ओड़ यह लक आ गयी है यह एक और मंदिर लॐकिन हम इस वीडियो में में मैंन मंदिर सोत हैं कि में मंदेर यहां मैं आप गूमाओं यह भूमसास का फ़ी और मंदिर दोस्रा मंदर यहां पर पूजा हो रही है लेकिन हमें ऊपर जाके मंदिर में करने हैं दर्शन देखिए यहां पर भी गणपती बप्पा है गणपती बपा मोर यह अंदर जाके है मंदिर थोड़ा सा इसके यह मैडा है प्रक्री जो होती है मैड से वाइट लगा हो यह अंदर जाके मंदिर है यह देखिए शिवलिंग का स्णान हो रहा है फिर इसको यह आप में सर्ण अगेरा पिनाएंगे इनको यहां के और मंदिर है उसके अंदर ही यह देखिए कि प्यारी शिवलिंग कितनी फूलों से सजी ह हुई है देख सकते हैं पूरी सजी हुई है फूलों से सुन्दर लग रही है काफी यह देखिए हन्मान जी पहार उठाए हुए और यह भुवनेश्वर प्रत्वी माता कि प्यारी लग रही है यह देखिए उसकी परिक्रम्मा करके दिखा रही हुए अब हम जा रहे हैं मैशी जदापनी आश्रम जहांपर कृष्ण जी पढ़ा करते थे उनकी पाटशाला थी वही पे वो सुधामा जी से भी मिले थे अब हम वही जा रहे हैं यह देखिए आ गया कृष्ण जी की विद्यास्थल जहांपर वो पढ़ते थे यह रही श्री कृष लुक्स वगएरा ही थी कृष्णी जी की जैसे कि आप ये कैलिफेंट का स्टैचू है और ये है स्री शर्वेश्वर महादेव का मंदिर महर्शी के उसी में है तप उस्थल में ही है ये नंदी महाराज थे जिनके कान में कुछ भी बोल सकते हैं ये रही वही जगा जहां पर वह बैठे होते थे यहां की चुत्रकारी में भी आप देख सकते हैं कि एक टीचर है जो कि उनको पढ़ा रहे हैं कृष्ण जी को सुधामा जी को और बलराम को अब हम काल भैरव मंदिर में आ गए हैं ये प्रशाद है ये ही शराप जो चड़ाई जाती है उनको लेकिन अभी सावन के सौमबार चल रहे हैं इसलिए शराप चलाना मना था और देखे कितनी भीड़ है बहुत भीड़ती वहां पर ये काल भैरव मंदिर के सीड़िया हैं अब काल भैरव मंदिर के अंदर कितनी ज्यादा भीड़ती बहुत भीड़ती देखिया आगा ये फोन नहीं चलाने दे रही थी ये रही काल भैरव के दर्शन कर लीजी आप अब हमारे हैं गड़काले का मंदिर में तो ये हैं गड़काले का मा देख इनका श्रिंगाय कितना अच्छा अब रहा है ब्यूटिफुल एकदम ये शेर का स्टैचू था वहां पर और ये वाली बने हुए थे अब हम जा रहे हैं बड़तेहरी गुफा का रास्ता है देखिये यहां पर कितनी सुन्दर चीज़ें रखी हुई हैं यहां पर गाये भी थी जिनको आप चारा खरिश के खिला सकते हैं बड़तेहरी गुफा के रास्ते में गोशाला भी थी अब यहां से हम गुफा के अंदर जाएंगे यह देखिये हनवान जी की मूर्ती रखी हुए है यहां पर और यह देखिये यह भाहर का सीर है गुफा के भाहर के यह देखिये माता की मूर्ती और माता की तस्वीर और शेर बैठे हुए है यह बसम है हवन की यहां पर हवन वगरा होता होगा अब यह देखिये यह काल भेरव है यह देखिये गुफा का प्रवेश्मार्ग आ गया है यह गणिपती बबब्ब मूरिया यह गुफा नंबर वन है अब हम इसके अंदर जाएंगे इसके अंदर बहुत सफोकेशन हो रही थी बहुत ज्यादा भीड़ती तो उमस इतनी थी अब अब जाएंगे की गर्मी लग रही थी गुफा में घुटन हो रही थी लेकिन गुफा के अंदर का व्यू अच्छा था का अफिए यह चोटे से जीने जिन से हमें नीचे जाना है कितने चोटे और देखिये आप जा देख रहे हैं कि लोग नीचे भी जा रहे है और ऊ जाड़ा लगा रहे थे हैं कि मैंने अपने उपर जाड़ा मडवा लिया है पता है आपर तो दो चमकादर भी थे अभी आपको परचा यह दिखेगी देखना यह कालीमा है अब हम जाएंगे गुफा नंबर दो में यह पही थे चमकादर दिंगी पडचा ही दिखेगी आपको इदे के अंदर का यह सीन था यह शिवलिंग थी हरार महादेव गुफा के अंदर नद लगाना बंद मना होता है इसलिए हमने लगाई नहीं थे यह एक और शिवलिंग ह अब यह महाकाल जा रहे है महाकाल के दर्शन के लिए आप देगी सकते कितनी लाइन लगी हुई है कम से कम 3-6 km तो हम पैदल चल भी शुक चुक हैं और यहां पे हम सब जा रहे हैं लाइन में काफी लंबी लाइन थी मैंने इस वीडियो को बहुत चोटा रखने के लिए ब बहुत जादा लोगते सबसे जादा महाकाल में लोगते अब देखों हम चलते ही जा रहे हैं यह आगये हम महाकाल के दर्शन के लिए यह रही पिक्चर्स महापे सीसी टीवी चल रहा होगा अगर आप नहीं देख पाओ तो सीसी टीवी कैमरे की मदद से एक वीडियो चल र बैद से नहीं देख अब दर्शन कर लिए रही जोत्री लेंग बाहर नंदी जी हैं अंदर गेट के अंदर जहां से पंदी जी निकलेंगे यस वह रही कालेकलर की मूर्ती आप दर रही हैं यहां पर चल रही है सीसी टीवी यह महाकाल का टैट्व करवारे थे कुछ लूग गाइस यहां पर बहुत भीड़ती इसलिए मैं बॉइस रिकार्ड कर ली उँ मतलब मैं इनका भाईई हूं में भी इनके संब बॉइस रिकार्ड कर रहा हूं और यह भी बॉइस कर रही हैं तो बोला हर हर महादेव सो गाइस अब हम आ गए है नीलकंट महादेव पर यह देखिए यह रहे नंदी इनके कान में जो भी बोलते हैं यह पौजा देते हैं ऐसी मान्यता है तो गाइस यह है नीलकंट महादेव आप देख सकते हैं यहाँ पर एक शिवलिंग है नाग भी बैठे हुए है वहाँ पर जो कि यह कुछ खा रहे है अपनी सूर से पकड़ कर अपने मूह में डाल रहे हैं यह काफी तंदोस थाती है आप देख के पता लगा सकते हैं और यह दाल बाती बन रही है अब कर फिका नेर्ग खटके जा रहे हैं आप आख बैगें यह कि शस्जानल को सबस्क्राइब यहां लगामाे